हेलो गाइस, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं अपने मंदिर की क्लीनिंग कर रही हूँ तो वो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो मैंने जो रैगजिन वगैरह और जो मंदिर है उसको अच्छे से क्लीन कर लिया है। और मैंने आपको दिखाया नहीं आ, मैंने सारे भगवान वगैरह सब साइड में रख लिए हैं और मैं एक एक से सबको लगाती जाऊँगी और मैं आपको दिखाती जाऊँगी।
तो मैं बारी बारी से रगजिन को बिछाती जा रही हूँ और मैं आपको दिखाती भी जा रही हूँ। और ज़्यादा वीडियो क्या है, थोड़ा लॉन्ग हो गया है तो कोई ना बारह पंद्रह मिनट आप देख सकते हो, कुछ ज़्यादा नहीं होता। तो मैं आराम से अपना जो काम भी कर रही हूँ और मैं अपना वीडियो भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं इन सबको कॉलिन से क्लीन कर रही हूँ। और लगभग ये शाम के टाइम था सात सात बजे के टाइम था। तो इस टाइम आरती का टाइम भी होता है। तो इसी टाइम मैंने सोचा, इसी टाइम मुझे टाइम मिला तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना इसी टाइम अपना वीडियो भी कंटिन्यू कर लूँ और अपना एक काम भी कर लूँ, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि मैं मायके से आई हूँ तो मेरे कुछ काम भी हैं जो पेंडिंग में पड़े हुए हैं तो मुझे वो भी करना है और मेरा जो चैनल पर जो वीडियो का काम है वो भी मुझे करना है। तो मैंने सारी तस्वीर वगैरह भगवान की उठा ली हैं और मैं इनको एक एक से लगाती जाऊँगी। और जो तस्वीर वगैरह होती हैं, मैं डेली उनको जो गीला कपड़ा होता है उससे डेली ही मैं पोंछती हूँ और डेली ही मैं उनको तिलक करती हूँ। तो मुझे उनको साफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग डेली क्लीन नहीं करते हैं, वो लोग ज़रूर अच्छे से क्लीन करें। लेकिन मैं डेली ही करती हूँ, जब तक नहीं करती तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने पूजा नहीं की तो मैं डेली ही सारी तस्वीर वगैरह क्लीन करती हूँ और मैं कैमरे में देखती भी जा रही हूँ कि कैमरा सही लगा है कि नहीं लगा है। तो मैं आराम से अपने भगवान को लगा रही हूँ और मैंने सारी तस्वीर जहाँ जैसे जिस जगह पर रखी हुई थी मैंने उस जगह पर रख दी। और मैं जो करवा चौथ माता की फ़ोटो है उसको भी मैं एक साल रखती हूँ, एक साल बाद मैं उसको कहीं जाके विसर्जित कर देती हूँ। और जो बुक वगैरह हैं वो सारी मेरी इसी में आती हैं। अब आप लोग कहोगे कि ये रैक है और आपने इसको मंदिर बना लिया तो मैं आपको बता दूँ कि वो मैंने इसलिए कि जो गवर्नमेंट क्वार्टर होते हैं तो उनमें क्या है, भगवान के लिए कोई अलग से जगह नहीं दी होती। और जो मंदिर आते हैं उनमें इतना स्पेस नहीं होता कि मेरे जो भगवान से रिलेटेड सारा सामान है वो रख जाए। तो मैंने, मुझे यही ठीक लगा तो मैंने इसी में अपने भगवान के लिए व्यवस्था की है। और ये जो बॉक्स देख रहे हो, इसमें मैंने भगवान की सारी ड्रेसेस वगैरह रखी हुई है।
और मेरे भगवान इसमें आराम से और इतना स्पेस है कि आप देख रहे हो कि मैं ऊपर बुक वगैरह जो भी मेरी व्रत में लगती है मुझे, हवन सामग्री, धूप बत्ती और जो भी सामान है मेरा इसमें सारा आ जाता है। तो मुझे कहीं भी भगवान का सामान रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती और इसमें इतना स्पेस भी होता है कि मैं इसमें अगर और सामान हो तो वो भी मैं स्टोर कर लूँ। तो मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने जुगाड़ बनाई है वो काफ़ी अच्छी है और इसमें मैंने भगवान के लिए लाइटिंग की व्यवस्था भी करवाई है कि लाइट वगैरह लगी हुई है, जिससे मुझे ऐसा बिल्कुल भी फील ना हो कि ये मंदिर नहीं है। और जहाँ भगवान रख जाए, चाहे जंगल हो, चाहे घर हो, चाहे बाहर हो, जहाँ भगवान स्थापित हो जाते हैं वो हमारा मंदिर ही हो जाता है। तो ये हमारा मंदिर ही है। और मैंने एक एक करके सारे भगवान को क्लीन करके मैंने लगा दिया है। भगवान तो मैं डेली ही क्लीन करती हूँ, बस मैंने आ, सारा सामान उठा के और मैंने बस अच्छे से डस्टिंग वगैरह की है। और वैसे तो मम्मी थी यहाँ पे, तो मम्मी ने भी की थी। आ, मम्मी मेरे से बोल भी रही थी कि मैंने सफाई कर ली है तुम मत करो, लेकिन मेरा मन नहीं माना और मैंने सफाई कर ली, क्योंकि घर में पूजा डेली मैं ही करती हूँ सुबह शाम। तो आ, मुझे क्या है मतलब थोड़ी बहुत कहीं डस्ट दिख जाती है तो मुझे अच्छा नहीं लगता। और मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ आसपास बहुत ज़्यादा जंगल है, पेड़ पौधे ज़्यादा हैं, क्योंकि क्वार्टर थोड़े आउट में बनाए होते हैं, तो इस वजह से क्या है यहाँ जो धूल है बहुत जल्दी आ जाती है। और मैं देखिए आप, मैं कितने अच्छे से सामान रख रही हूँ और मेरा सामान सेट हो रहा है और मुझे जगह की कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। अगर आप भी मेरी तरह जुगाड़ करना चाहते हो तो आप भी कर सकते हो, और आप करोगे तो आपको भी इतना अच्छा लगेगा कि मतलब कितना स्पेस है इसमें। और भगवान की पूजा भी आप बड़े आराम से बैठ के कर सकते हो, आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। और मैंने देखो सब क्लीन कर दिया है और मैंने इसके सामने ये बिछा दिया है और मैंने इसको भी क्लीन कर दिया है। और अब मैं लगा रही हूँ यहाँ चौकी, और मैं इस पर रख देती हूँ एक ट्रे स्टील वाली, और जहाँ मुझे धूप बत्ती और जो दीपक लगाना होता है मैं वो बाहर लगा लेती हूँ, और इससे मुझे कोई दिक्कत भी नहीं होती और इजीली मेरी पूजा हो जाती है। और मैं देख रही हूँ कहीं और धूल वूल है तो नहीं, मन नहीं मान रहा मेरा, तो फिर भी मैं उसको सफाई करती जा रही हूँ। और मैंने पीछे से अच्छे से क्लीनिंग कर रही हूँ, ऊपर हर जगह मैं आराम से क्लीनिंग करती जा रही हूँ, क्योंकि थोड़ी सी भी डस्ट रह जाती है तो बहुत दिक्कत होती है। और मैंने अच्छे से सफाई कर दी है और आप देख सकते हो कितना क्लीन हो गया है मेरा मंदिर, चमचमाने लगा है।
और जो डोरमेट है, जो पूजा करते हैं, वो बोलते हैं कि ऊन की होनी चाहिए या नए कपड़े की ही बनी होनी चाहिए, आप घर पे बनाते हो। तो हमारी मम्मी ने उसको जो वूलन वाली ऊन होती है उससे बनाया है। तो मैं उसी पर बैठ के हमेशा पूजा करती हूँ। तो मेरे को छः साल हो गए मैं इसी पर पूजा करती हूँ और आदत है मेरी और वो जैसी की जैसी है तो मैं उसी पर पूजा कर लेती हूँ। मैं कोई डोरमेट वगैरह लेके नहीं आई हूँ और अब गई हूँ मैं मैं वीडियो में सामने नहीं हूँ तो मैं जो है अपना मुँह हाथ धोने गई हूँ क्योंकि इवनिंग का टाइम है तो मुझे दिया बत्ती भी करना है तो मैं आके दिया बत्ती भी करूँगी। तो अभी हाल फ़िलहाल मैं आपके सामने नहीं हूँ। तो मैं कुछ लोगों से कहना चाहूँगी कि जो मेरी वीडियो देखते हैं, प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करो और प्लीज़ मुझे आप सब लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और जितना हो सके मेरे वीडियो को शेयर करें आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ और जो भी हैं आपके फ्रेंड सर्कल्स वगैरह, आप उनके साथ मेरी वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी वीडियो पर कमेंट भी करें, जिससे मुझे खुशी होगी और मुझे लगेगा भी कि कौन कौन मुझे देखते हैं, क्योंकि जो देखते हैं वो जो व्यूज़ आते हैं वो हमें दिखाई नहीं देते, जो कमेंट आते हैं वही हमें दिखाई देते हैं कि किसने हमें देखा। तो प्लीज़ तो मैं यहाँ दिया बत्ती कर रही हूँ शाम के टाइम और मैंने दीपक और धूप बत्ती जला ली है। तो मैं कर रही हूँ आरती, आप देख सकते हो। और मैंने वीडियो की थोड़ी स्पीड बढ़ा दी है इसको, इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ, लेकिन जैसे नॉर्मली होती है मैं वैसे ही कर रही हूँ। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। और मेरी वीडियो पर जब व्यूज़ कम आते हैं तो थोड़ी निराशा सी होने लगती है कि क्या करें, यूट्यूब छोड़ दें कि चलाएँ, तो इस टाइप से क्या है मन में निगेटिविटी आती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और प्लीज़ आप जब भी मेरी वीडियो देखें तो प्लीज़ प्लीज़ फुल वॉच करें, ना कि स्किप कर कर के। और जब भी लास्ट में आप वीडियो देखें तो कमेंट ज़रूर करें और एक लाइक ज़रूर करें। और लाइक करने से मुझे पैसे नहीं मिलते हैं, लाइक के कोई पैसे नहीं मिलते हैं। लाइक से क्या होता है कि मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आगे जाती है। तो प्लीज़ आप एक लाइक कर दें, लाइक करने के आपके भी कोई पैसे नहीं लगेंगे और थोड़ा मुझे भी अच्छा लगेगा, खुशी होती है कि हमारी वीडियो पे इतने लाइक आए हैं, इतने लोगों ने हमें लाइक किया है, इसलिए लाइक किया जाता है और अदर और कोई बात नहीं होती। और मैं यहाँ भगवान को भोग भी लगा रही हूँ, तो आप देखिए। और है ना, प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट करें थोड़ा। और आप बोलोगे कि आपने कितनी बार बोला है कि आपको सपोर्ट करें, तो क्या करें कि थोड़ी निराशा होती है, इसलिए बार बार बोलना पड़ता है।
और आज आपको मेरा कैसा लगा? आ, मेरा जो मतलब आ, मंदिर की जो क्लीनिंग की है मैंने तो आ, मैंने सोचा कि और तो कोई वीडियो वगैरह नहीं है बना रही हूँ मैं भी तो मैं यही कर देती हूँ। और चलिए मैं थोड़ा आपको पास से दिखाती हूँ कि मेरा मंदिर कैसा लग रहा है। तो आप देख सकते हो मेरे भगवान कितने प्यारे लग रहे हैं। किसी को लगे या नहीं लगे मुझे तो अति वाले प्यारे लग रहे हैं। भगवान तो सभी के प्यारे होते हैं भगवान तो एक ही होते हैं ना तुम्हारे होते हैं ना हमारे होते हैं। और मैं इस टाइप से अपनी धूप बत्ती और दीपक जला देती हूँ धूप बत्ती से खुशबू आती है। और काफ़ी अच्छे से मेरा मंदिर है जो क्लीन हो गया है और कितने सुंदर, कितने अच्छे लग रहे हैं भगवान। और आप भी अपने घर में अपने भगवान की क्लिनिक, क्लीनिंग सॉरी आठ दिन में तो कर ही लिया करो और एकदम साफ़ स्वच्छ अपने मंदिर को रखा करो। और वैसे तो हम डेली ही करते हैं, लेकिन जो अच्छे से क्लीनिंग होती है उसको हम आठ दिन में, हफ़्ते में एक बार तो करें ही। तो फाइनली मेरी सारी क्लीनिंग हो गई है मंदिर की और मैं आपको ऊपर तक दिखा रही हूँ। तो कुछ इस टाइप से है जो मेरा मंदिर है और मैं तो इसको मंदिर ही बोलूँगी। और बाहर जो तुलसी माता लगी हुई हैं, मैं उन पर भी शाम को दीपक लगाती हूँ। तो मैं आपको उनकी भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है। मैंने बाहर भी कैमरा लगा लिया था कि मैं तुलसी जी को भी आप आपको दिखा देती हूँ। और किसी दिन मैं आपको अपने घर के बाहर का जो व्यू है वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। और मेरी जो कॉलोनी में मंदिर है मतलब कॉलोनी क्या मेरे घर के बाहर जो आँगन है, उसी में मंदिर बना हुआ है। लेकिन क्या था, मैं मंदिर तो डेली जाती हूँ, आज भी गई हुई थी और मैं ट्राईपॉड भी साथ में ले गई थी। लेकिन हुआ क्या कि मंदिर पे जो बाबा आते हैं जैसे आज शनिवार था तो बाबा आए हुए थे चूल्हा चढ़ाने के लिए हनुमान जी का और शिव जी का मंदिर है। लेकिन क्या था कि वहाँ लाइट नहीं थी, इस वजह से मेरी वीडियो नहीं बन पाई। और आपको मेरा कैसा लगा वीडियो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें। फिर चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।